भाजपा के ऑपरेशन Yadav को सफल बनाने के लिए मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री mohan yadav Bihar आ रहे हैं। Bihar में यादवों की 14 प्रतिशत से अधिक की आबादी है, जिसके सबसे बड़े नेता lalu prasad yadav हैं। मतलब यादवों के नेता lalu yadav हैं और lalu yadav को डैमेज करने के लिए भारतीय जनता पार्टी हर एक नीति रणनीति पर काम कर रही है, क्योंकि 14 प्रतिशत वोट कोई मामूली वोट नहीं होता है। ऐसे में बीते महीने भारतीय जनता पार्टी ने बीस हजार से अधिक यादवों को भाजपा की सदस्यता दिलाई थी और अब भाजपा lalu prasad yadav से आर पार की लड़ाई लड़ने को तैयार हो गई है और इसको लेकर बड़े बड़े नेताओं को ग्राउंड जीरो पर उतारना शुरू कर दिया। दरअसल देश की राजनीतिक दल धीरे धीरे चुनावी मूड में आ रहे हैं। लोकसभा चुनाव में अब कुछ महीनों का वक्त बच गया है। ऐसे में चुनाव को लेकर देश की तमाम छोटी बड़ी राजनीतिक पार्टियां अपनी चुनावी रणनीति बनाने में जुट गई है। इसी बीच भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं का Bihar दौरा शुरू हो गया है। ऐसे में अब जो जानकारी सामने निकल के आ रही है उसके अनुसार आगामी 18 जनवरी को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री, जहां भाजपा की सरकार है, भाजपा के मुख्यमंत्री mohan yadav Patna आ रहे हैं, Bihar के राजधानी Patna आ रहे हैं। जानकारी की माने तो Bihar में भाजपा ने ऑपरेशन Yadav शुरू कर दिया है। राष्ट्रीय जनता दल यानी rjd के वोट बैंक में सेंधमारी के लिए bjp ने mohan yadav को Bihar बुलाया है। अब उनके जरिए Bihar के Yadav वोटरों को साधने की तैयारी की जा रही है। 18 जनवरी को mohan yadav Patna रहे। Patna में bjp कार्यकर्ताओं द्वारा उनका भव्य स्वागत भी किया जाएगा। भाजपा अब तक lalu prasad yadav को साधने के लिए कई Yadav नेताओं पर दाव लगा चुकी है। ऐसे में देखना है कि mohan yadav Bihar में भाजपा की उम्मीदों को कितना पूरी कर पाते हैं, क्योंकि अब तक जब जब भारतीय जनता पार्टी ने Yadav नेताओं को आगे किया तब तक वो फेल नजर आई। ऐसे में क्या अब mohan yadav के जरिए Bihar के 14 प्रतिशत वोट बैंक में सेंधमारी कर पाती है या फिर कितना कर पाती है, ये भी एक बड़ा सवाल है। क्योंकि यादवों के सबसे बड़े नेता lalu prasad yadav हैं। Bihar में Yadav lalu prasad yadav के नेता मानते हैं। उत्तर प्रदेश में चले जाएंगे तो वहां पे मुलायम सिंह Yadav के बाद उनके बेटे अखिलेश Yadav नेता हैं। हालांकि समय और परिस्थिति बदलने के साथ कुछ वोट बैंक जरूर खिसका है, लेकिन अभी भी मैक्सिमम वोट बैंक rjd के साथ है और rjd का कोर वोट बैंक मुसलमान और Yadav को बताया जाता है। ऐसे में rjd को डैमेज करने के लिए, lalu prasad yadav के वोट बैंक को कमजोर करने के लिए, lalu prasad को कमजोर करने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने ऑपरेशन Yadav की जो शुरुआत की है उसके तहत अब mohan yadav जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं वो Bihar आ रहे हैं। क्योंकि देश में यादवों की संख्या अच्छी खासी है, 2024 का चुनाव है और 24 में narendramodi के लिए Bihar एक बड़ा मुसीबत बनता हुआ दिख रहा है। हालांकि इस मुसीबत से निकलने के लिए भारतीय जनता पार्टी हर एक नीति रणनीति पर काम कर रही है, एक के बाद एक रोड मैप सामने आ रहे हैं। अब जो जानकारी निकल के आई है कि 18 जनवरी को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री जो भाजपा से हैं mohan yadav Patna आएंगे और यहाँ पे उनका भव्य स्वागत जो है वो कार्यकर्ताओं द्वारा, Bihar के नेताओं द्वारा किया जाएगा। सवाल बड़ा है कि अब तक जिन Yadav नेताओं पर भाजपा ने दाव लगाया वो फेल नजर आई, वो कारगर साबित नहीं हुए, वो Yadav वोट बैंक में सेंधमारी नहीं कर पाए। तो क्या अब mohan yadav के सहारे भाजपा अपनी उम्मीदों को पूरा कर पाएगी, Yadav वोट बैंक में सेंधमारी कर पाएगी क्या? ये बड़ा सवाल है। हालांकि कहा यह भी जा रहा है कि mohan yadav को जिस दिन मुख्यमंत्री बनाने का निर्णय लिया गया उसी दिन lalu prasad yadav को ऐसा लगा कि अब Yadav वोट बैंक में भाजपा सेंधमारी कर सकती है। lalu yadav को भी लग रहा था। अब देखिए ग्राउंड जीरो पर भी भाजपा ने Yadav चेहरे को उतारना शुरू कर दिया है, लोगों को बताना शुरू कर दिया है कि यादवों का सिर्फ वोट लिया गया, यादवों को लेकर किसी ने किया तो वो भारतीय जनता पार्टी है, मुख्यमंत्री बनाया। lalu yadav सिर्फ परिवार की राजनीति करते हैं, Yadav वोट करेगा, मुसलमान वोट करेगा, लेकिन मुख्यमंत्री कौन बनेगा तो वो भी परिवार के लोग, lalu yadav के बेटे बनेंगे। इन बातों को लेकर भारतीय जनता पार्टी लगातार प्रचार प्रसार भी कर रही है। और इस बीच 18 जनवरी को mohan yadav भाजपा के जो बड़े नेता हैं, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, उनका Bihar आगमन हो रहा है, जिसकी तैयारी भाजपा जो है वो बड़ी जोरों शोरों से कर रही है। अब देखने वाली बात होगी क्या भाजपा इस ऑपरेशन में सफल हो पाती है या नहीं। आपको क्या लगता है, आप अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।